Hello friends, welcome back to own channel stock market funda में। अब यहाँ पे बात करने जाए पे अगले पॉइंट के बारे में। सी मेंबर्स पार्ट वन रख दिया होगा आज के दिन के अंदर, अगर नहीं देखा है जाके देखिएगा। और यस्टरडे भी कुछ वीडियोस रखे थे येस बैंक के बारे में अपडेट्स, और जैसे कि पार्ट वन में बोला मेरे भाई फंसना है तो किसी और का वीडियो देख सकते हैं। बीस रुपये, चालीस रुपये, अस्सी रुपये टारगेट देंगे, लेकिन अगर फंसोगे मेरे भाई सीरियस नोट पे बहुत पछताओगे, बाद में हमें ही क्वेश्चन पूछोगे, ठीक है कि सर क्या करें येस बैंक में। और मेरे पास भी अगर मुझसे पूछे तो आंसर तभी नहीं होगा। ओके, तो बेकार के वीडियोस ना देखे, थोड़ा मैं जो समझा रहा हूँ वो फोकस कीजिए। ये लॉजिकल वीडियो है, ठीक है, छह मिनट का लॉजिकल वीडियो है। अब फटाफट बात करनी चाहिए कि सर मार्केट क्या ब्लड बाथ मंडे कर सकता है। देखो मेंबर्स एक बात समझो, डाउ जोन्स जैसे कि पार्ट वन में समझा था, अमरीकी बाजार ढाई से चार परसेंट गिरे हैं, नेस्डेक साढ़े चार परसेंट। उसका रीजन है अमेजोन की खराब सेल्स। अमेजोन ने लॉस पोस्ट किया है 2015 के बाद, इसकी वजह से अमेजोन का शेयर गिरा है। ऊपर से टेस्ला के शेयर्स बेचे गए हैं बाई इलॉन मस्क, ठीक है, साढ़े आठ बिलियन डॉलर के, इसी की वजह से यहाँ पे टेस्ला का शेयर गिरा है। और मेंबर्स इसी की वजह से मार्केट में, अमरीकी बाजार में काफ़ी स्ट्रॉन्ग सेलिंग है और मार्केट गिरते हुए दिखाई दी है। और ऊपर से मेंबर्स अगर इंडियन मार्केट देखने जाए तो एफआई की बड़ी सेलिंग है, ठीक है। और अगर बात करने जाए मेंबर्स, जैसे कि पार्ट वन में बोला था कि एफआई ने कंटिन्यूसली सात महीने सेवन मंथ सेलिंग की है और ये रिकॉर्ड है, ठीक है। 2008 के बाद जब 2008 में रिसेशन आया था ना, ठीक है, जहां पे निफ्टी फिफ्टी टू एक लो बनाया था, वहीं पे तभी यहाँ पे एफआई ने सात महीने या छह महीने कंटिन्यूसली सेलिंग की थी, समझ पा रहे हो। तो ये मेंबर्स काफ़ी बड़ा नेगेटिव पॉइंट है। और माना ये जा रहा है कि एफआई सेलिंग करे उसकी रीज़न है यहाँ पे यूएस का एग्रेसिव रेट हाइक, देख सकते हैं, इसी की वजह से मार्केट फॉल करते हुए दिखाई दी है। तो मेंबर्स बहुत सारे पूछ रहे थे कि सर अभी शॉर्ट टर्म में कोई स्टॉक ले गया। देखो मेंबर्स सुनना ध्यान से जो बोल रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे बहुत सारे पूछ रहे थे कि सर ये स्टॉक वो स्टॉक शॉर्ट टर्म के लिए ले सकते हैं। देखो मेंबर्स शॉर्ट टर्म के लिए अभी पागलों की तरह एंट्री मत करना, फंसने में पाँच सेकंड नहीं लगेंगे, ठीक है। बहुत सारे लोग फंस जाते हैं शॉर्ट टर्म के लिए चक्कर में, समझ पा रहे हो। तो मैं भी काफ़ी एक स्टॉक स्पेसिफिक बनता जा रहा हूँ, क्योंकि शॉर्ट टर्म के लिए स्टॉक बहुत ही कम मिल जाते हैं, ठीक है। अब अगर मुझसे पूछने जाए तो शॉर्ट टर्म के लिए एक दो स्टॉक ही दिखाई दे रहे हैं, जैसा कि मध्य भारत का स्टॉक, ठीक है, ये मैंने किसी व्यूअर्स को बोला था दो सौ पे, हमारे WhatsApp members I am sure जानते होंगे। अभी ये 463 पे ट्रेड करा है, तो पाँच पाँच परसेंट के लिए, तीन परसेंट के लिए ये स्टॉक दिखा जा सकता है, लेकिन रिस्की भी उतना ही है, ठीक है। लेकिन आप डेफिनेटली कंसिडर कर सकते हैं, जीरो टू हीरो स्टॉक है तो थोड़ा रिस्की कम है एज कंपेयर टू मार्केट, समझ पा रहे हो। तो फोकस करना कि स्टॉक स्पेसिफिक रहो।
ठीक है, फटाफट बात करना चाहें अगले पॉइंट। देखो मेंबर्स, VEDANTA फंड रेजिंग करने वाला है, ठीक है, आप देख सकते हैं सेमीकंडक्टर पुश करने के लिए। लेकिन अगर पूछने जाए कि सर क्या स्टॉक भागेगा, मेरे भाई नहीं भागेगा, ठीक है। आप देख सकते हैं डेप्ट इन सेमीकंडक्टर पुश, आप फंड रेजिंग करने वाला है, तो ये थोड़ा सा मुझसे पूछे तो यहाँ पे नेगेटिव हो सकता है, स्टॉक गिर सकता है डेफिनेटली। इसको स्टॉक को मेंबर्स टोटली अवॉइड कीजिएगा जिसके पास है प्रॉफिट बुक 30-40%, क्योंकि स्टील सेक्टर में फॉल आ सकते हैं कभी भी। YASHO इंडस्ट्रीज मेंबर्स नंबर मुझसे पूछिए खराब नंबर है, मतलब बहुत खराब नहीं, बहुत पॉजिटिव नहीं, इन बिटवीन नंबर है, लेकिन करंट सिचुएशन के हिसाब से मार्केट थोड़े नंबर भी खराब हो तो उसको पनिश करता है, तो चांस हो जाता है कि YASHO का स्टॉक शायद फिसल सकता है। जिसके पास है, ठीक है, YASHO का स्टॉक प्रॉफिट बुक कर लो 40 टू 60% अप्रोक्सीमेटली, क्योंकि स्टॉक में एक फॉल आ सकता है। समझ पा रहे हो? हम लोगों ने बहुत टाइम पहले भी आपको दिया था स्टॉक को 1200 1100 पे दिया था, स्टॉक 1800 2000 तक चला गया, डबल हो चुका है वो भी 3 महीने में। तो अभी प्रॉफिट बुकिंग करना जरूर बनता है, तो profit book as soon as possible. USHA Martin members, USHA Martin को फोकस करना, नंबर बहुत ही धांसू है, ठीक है। सॉफ्टवेयर बार बार ये USHA मार्टिन को दे रहा था कि USHA मार्टिन को देखना चाहिए, लेकिन आप डेफिनेटली समझ सकते हैं कि यहाँ पे इंसाइडर बाइंग होती है या तो ट्रेडिंग होती है, जिसकी वजह से ये स्टॉक वर्टिकल अपसेट जाता है। आप देख सकते हैं वॉल्यूम्स, रिजल्ट से पहले वॉल्यूम्स आना स्टार्ट हो गए और ये 80 का स्टॉक 150 पे चला गया, 160 डबल हो चुका है। अब वही तो शायद प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है, लेकिन जिसके पास है 30-40% profit book exit. GHCL members number बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही धांसू नंबर है। 163 करोड़ से बढ़ के 271 करोड़ का प्रॉफिट होता हुआ दिखाई दिया है। मेंबर्स स्टॉक को बहुत ही बढ़िया नंबर पेश किया है, लेकिन अगर देखने जाए तो नंबर, माफ कीजिएगा, अगर देखने जाए तो स्टॉक ऑलरेडी काफी रन कर चुका है। आप देख सकते हैं 400 का स्टॉक 600 का हाई बनाया है। रिसेंटली किसी ने बाइंग की है, ऐसा लग रहा है इनसाइडर बाइंग है, स्टॉक रॉकेट बन चुका है। अगर है कल मंडे जंप आता है 15% 10% का, एटलीस्ट आप 50% प्रॉफिट बुक कर लेना स्टॉक में, ठीक है, नो फ्रेश एंट्री। अभी मैं बस ध्यान से सुनना, LIC IPO, देखो LIC IPO जिसका डर था वो आ चुका है, 21,000 करोड़ का IPO है। अब मैं बस ध्यान से देखना, 21,000 करोड़ का IPO है, ठीक है। और अगर आप देखोगे एफआई ने अप्रैल मंथ में 17,000 करोड़ की सेलिंग की है, और आप देख सकते हैं मेंबर्स अप्रैल में बहुत सारे स्टॉक काफी नीचे हैं, ठीक है। I am sure retail निवेशक के स्टॉक काफी नीचे होंगे। और देखो मेंबर्स 18,000 से लेके 17,000 रुपये यहाँ पे मार्केट पहुँच चुका है, सिर्फ 17,000 करोड़ की बिकवाली में। तो सोचो ये मेंबर्स कहाँ पे लेके जाएगा LIC का IPO, समझ सकते हैं। ये देखो पैनिक सेलिंग मेंबर्स ध्यान से देखना कितनी पैनिक सेलिंग, खराब पैनिक सेलिंग है।
देख सकते हैं, देखो यहाँ पे TV18 तेरह परसेंट, शॉपर्स स्टॉप, महा Mahanagar gas, I F L finance, कितने स्टॉक क्रैश हुए हैं, ये सभी एफ आई की सेलिंग है, ठीक है। तो ये पनौती IPO है। लेकिन अगर पूछने जाए तो भाई LIC ने काफी रिटेल निवेशक को बचाया, क्योंकि अगर ये नहीं बचाता निफ्टी आज 52 एक लो बनाता, ठीक है। I am sure आपको पता होगा LIC ने बहुत सारे स्टॉक में स्टेक इंक्रीज किया है, ठीक है। अगर पूछे सर क्या इसको खरीदना चाहिए, अप्लाई करना चाहिए, मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा, लेकिन मुझसे पूछे तो 70% शायद ना हो जाती है, ठीक है। तो भी हम लोग डिस्कस करेंगे लेकिन बाद में, ठीक है। तो मेंबर्स ऑल इन ऑल ये सभी न्यूज़ कल मार्केट में फोकस रह सकती है। अब फटाफट कुछ व्यूअर्स के क्वेश्चन आ जाए कि सर जोमाटो 52 वीक लो बना रहा है, क्या करना चाहिए? देखो यहाँ पे, ठीक है। हालांकि देखो मेंबर्स, मैं जैसे कि आपको बोला हूँ कि एफ आई सेलिंग कर रहे हैं, ठीक है, बहुत सारे स्टॉक 52 वीक लो बना रहे हैं। जोमाटो भी 52 वीक लो बनाया है, आप देख सकते हैं। देखो जोमाटो ने आज 52 वीक लो बनाया। अब मेंबर्स ये स्टॉक 60 को रीटेस्ट करेगा, ठीक है। शॉर्ट टर्म अगर पूछने जाए कि सर शॉर्ट टर्म में क्या करें, मेरे भाई कॉस्ट टू कॉस्ट है तो एग्जिट कर लेना। अगर लॉस बड़ा है तो पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। लॉस बड़ा है तो कोई पैनिक करने की वैसे ज़रूरत नहीं है। स्टॉक 60 पे सपोर्ट लेगा, लेकिन पागलों की तरह एवरेज सीरियस नोट पे मत करना, ठीक है। फर्स्ट में 5 सेकंड नहीं लगेंगे, तो अभी एवरेज मत करना। मैं बस मैं आपको एक बात भी बताऊंगा डेफिनेटली TV18 में, लेकिन अभी जोमाटो मुझसे पूछे तो ये शायद 60 के तरफ जा सकता है ये स्टॉक, ओके। तो फोकस करना, स्टॉक में बिकवाली स्ट्रॉन्ग है। अगला हो जाता है विप्रो। सर विप्रो में क्या करना चाहिए? विप्रो भी यहाँ पे कोई क्वेश्चन पूछ रहा था, एक बार विप्रो का स्टॉक देख लेते हैं। देखो मैं बस विप्रो ने भी रिसेंट लो ब्रेक किए हैं, नंबर बहुत सारे लोगों को धांसू लग रहे थे, स्टॉक ने 52 वीक लो, मेरे हिसाब से ये बहुत जल्द रीटेस्ट करेगा, 477 तक ये स्टॉक जा सकता है। समझ सकते हो मैं बस देखो यहाँ पे ध्यान से सुनना, स्टॉक एक तो ब्रेकडाउन किया है ऊपर पे वॉल्यूम्स के साथ ब्रेकडाउन किया है, वॉल्यूम्स हैवी है, यानी कि स्टॉक बहुत खराब क्रैश होने वाला है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं जितना बड़ा पुल बैक होता है उतना बड़ा क्रैश होता है, तो ये जितना आपको लेवल दिखाई देगा उतना बड़ा क्रैश होगा। तो शॉर्ट टर्म के लिए एग्जिट कर सकते हैं, शॉर्ट टर्म का व्यू है। लॉन्ग टर्म मेरे भाई अभी क्या बोल सकते हैं, नीचे सपोर्ट देखो, सपोर्ट पे शायद ये स्टॉक सपोर्ट ले सकता है, और अभी का तो सपोर्ट ये टूट चुका है, तो अगला सपोर्ट है 400 का, ठीक है। तो ये शायद स्टॉक 400 तक जा सकता है शॉर्ट टर्म के अंदर। TV eighteen broadcast, sir TV eighteen में क्या करें, इसमें फंस चुके हैं। देखो मेंबर्स TV18 देखो मेंबर्स प्रॉपरली एक ब्रेकआउट था यहाँ पे, आप देख सकते हैं एक प्रॉपर ब्रेकआउट था, स्टॉक ने क्लोजिंग भी दे दी थी यहाँ पे अप्रैल मंथ में इसको बड़ा ऊपर जाना चाहिए था, लेकिन एक न्यूज़ स्टॉक को क्रैश करवा दिया, वो भी वॉल्यूम्स के साथ। अभी मेंबर्स मैं एक बात बताना चाहूँगा, ध्यान से सुनना, ठीक है। बहुत सारे रिटेल निवेशक गलती करते हैं ये कि स्टॉक एक दिन तेरह परसेंट सत्रह परसेंट क्रैश किया, यानी कि दूसरे दिन स्टॉक पाँच सात परसेंट ऊपर चला जाएगा। मेरे भाई मतलब कहाँ से लॉजिक लेके आते हो, ठीक है। अभी किसी व्यूअर्स ने, हमारे व्हाट्सएप व्यूअर्स ने, मैं अभी नाम नहीं लूंगा, लेकिन यहाँ पे एवरेज किया था 62 पे, जहाँ पे स्टॉक फॉल किया। अब देखो 53 पे आ जा गया। मेरे भाई क्यों, मतलब खुद के पैरों पे कुल्हाड़ी क्यों मारते हो? अगर कोई स्टॉक वॉल्यूम्स के साथ क्रैश हुआ है, इतना 17 परसेंट का हैवी वॉल्यूम्स है, ठीक है, इतनी बड़ी रेड कैंडल बनाई है जो आपको रेड कैंडल पिछले छह महीने में नहीं दिखाई दी है, इसका मीनिंग बड़े प्लेयर सेलिंग कर रहे हैं। आप खुद सोचो ना, अगर खरीदारी होती, समझ रहे हो मेंबर्स, अगर खरीदार कोई होते तो इतना बड़ा सेलिंग नहीं करता, यानी कि जिसके पास है वो बेच रहे हैं। अब मेंबर्स आप खुद सोचो ना, स्टॉक प्राइस कब ऊपर जाएगी? जब भाव बढ़ेंगे, ठीक है, यानी कि जब खरीदार बढ़ेंगे तब स्टॉक प्राइस ऊपर जाएगी ना। अब मैं बस जैसे कि एग्जांपल दूं कि टमाटर होते हैं, ठीक है, अगर टमाटर बाजार में कम मिलते हैं तो उसके भाव ऑटोमेटिक बढ़ेंगे, ठीक है, लेकिन मान लो कोई खरीदारी नहीं होता तो क्या होता, टमाटर के भाव उल्टे गिरेंगे ना, ठीक है। तो मेरे भाई ये समझो ना कि यहाँ पे खरीदार नहीं है, बिकवाली हो रही है, जिसके पास है वो बेच के निकल रहे हैं, तो खरीद मतलब पागलों की तरह क्यों एवरेज करना चाहते हो? वो भी बल्क में एवरेज करते हैं, मतलब पता नहीं क्या माइंड में लेके आते हैं। और फिर मैं बस मैं सही में बोलना चाहूँगा, मार्केट में अगर इसके अंदर ऐसे फंसोगे ना तो मार्केट में एक रुपये नहीं कमाओगे, मार्केट में उल्टा एग्जिट कर लोगे, ठीक है। मुझसे पूछा ये मेंबर्स, ये बहुत बड़ी सेलिंग है, शायद ही अभी एक साल के अंदर ये सेलिंग शायद रिकवर हो सकती है, ठीक है, क्योंकि बहुत खतरनाक सेलिंग है ये, अब अनलिमिटेड सेलिंग है। अभी आखिरी सपोर्ट आ चुका है टीवी 18 का 53, अगर ये टूटा 53 या 50 टूटा मेरे भाई, स्टॉक में अभी कुछ नहीं बचेगा, ठीक है। ये पता नहीं बहुत खराब पैनिक सेलिंग है, इतनी नहीं होनी चाहिए थी, इतनी डील भी खराब नहीं थी, समझ रहे हो मैं, बस इतनी डील भी खराब नहीं थी कि इतनी खराब सेलिंग होनी चाहिए थी, ओके। तो शॉर्ट टर्म में कुछ नहीं बचा है, छः से आठ महीने में मेरे हिसाब से अभी कुछ नहीं बचा, क्योंकि ये अनएक्सपेक्टेड था, ये बहुत खराब चीज़ थी मेंबर्स, सीरियस नोट पे बहुत खराब चीज़ थी, ऐसा नहीं होना चाहिए था। अभी क्या बोल सकते हैं मेंबर्स, अभी शायद इसका कोई आउटपुट है नहीं और मेरे को नहीं लगता इतना जल्दी ये ऊपर जाएगा, समझ रहे हो। तो अगर हो सके स्टॉक अगर आपके पास पड़ा हुआ है, ठीक है, तो भाई ट्वेंटी परसेंट एग्जिट करना। बाकी अभी शायद लॉन्ग टर्म के लिए अब मेरे हिसाब से स्टॉक अभी ऊपर नहीं जा सकता, लॉन्ग टर्म में शायद जा सकता है, तो अभी एवरेज मत करना स्टॉक के अंदर। आ, एक अगला स्टॉक हो जाता है बीएसएल का स्टॉक, सर शॉर्ट टर्म में ले क्या, देखो मैं बस बीएसएल जैसा स्टॉक शॉर्ट टर्म के लिए ना लो, ठीक है। अगर यहाँ पे देखते हैं, देखो स्टॉक में वॉल्यूम्स आते तो हुए दिखाई दे रहे, वर्टिकल स्टॉक ऊपर जा रहा है। इसको पहले तो ये समझो वर्टिकल किसको बोलते हैं, पहले वीडियो देखो हमारे, ठीक है। वर्टिकल ऊपर जा रहा है ये स्टॉक, फॉल करेगा ये डेफिनेटली। इसको स्टॉक को एवरेज मत करो, ना खरीदो, ठीक है। अगर देखना ही है तो जीरो टू हीरो स्टॉक्स देख सकते हैं, समझ रहे हो? जैसे कि ये बोला है पाँच परसेंट का टारगेट, तीन परसेंट का स्टॉप लॉस, ये शायद ऊपर जा सकता है। ओके, तो ऐसे स्टॉक में फोकस करना मेरे भाई, शॉर्ट टर्म के लिए ऐसे स्टॉक में ना जाओ, बेटर हो जाता है। ठीक है, BEPL का सर, सर BEPL में क्या करना चाहिए स्टॉक में और क्या गिरावट आ सकती है? देखो मैं बस BEPL का स्टॉक के सपोर्ट है 120, अगर ये ब्रेक करेगा तो स्टॉक शायद 115 तक जा सकता है। लेकिन अगर पूछने कि सर आ, क्या करना चाहिए BEPL में, तो मैं बस मैंने यहाँ पे देखा है कि कंपनी प्लान एक्सपांड करी है, चांसेस है कि अगले क्वार्टर में रिजल्ट स्ट्रॉन्ग आ सकते हैं। अगर पूछने जाए तो स्टॉक में एंट्री करने का शायद सही मौका बन सकता है। अगर ये स्टॉक आपको 100, 110, 115 के आसपास मिलता है, स्टॉक को एवरेज कर लीजिए या फ्रेश बाई कर सकते हैं। चांसेस है कि अगले आठ महीने के अंदर ये स्टॉक फिर से एक बड़ा रिबाउंड कर सकता है। क्यों? क्योंकि कंपनी एक्सपांड करने वाले है, कंपनी का नया प्रोडक्शन स्टार्ट होने वाला है। गूगल सर्च कर सकते हैं, आपको मिल जाएगा और ये स्टॉक फिर से बड़ा हाई लगा सकता है। तो अभी एवरेज मत करना, नीचे जो मैंने लेवल बोला है 100, 105, 115, तीन लेवल है, वहां पे फोकस कर सकते हैं, लेकिन एवरेज एक ही बार करना है। ओके, तो वो ध्यान में रखिएगा। SRD का सर, SRD में क्या करना चाहिए, यहाँ पे फटाफट डिस्कस कर लेते हैं। SRD का स्टॉक देखो मैम, स्टॉक ने लोअर सर्किट बनाना स्टार्ट कर दी है। प्रॉफिट बुक, यहाँ पे अभी प्रॉफिट बुक मेंबर्स, ये स्टॉक डबल हो चुका है, पहले भी बोला है, बहुत बार बोला है, हमारा छोटू स्टॉक है। अगर किसी ने बल्क में लिया मेरे भाई 60 टू 80 परसेंट का प्रॉफिट बुक, अप्रोक्सीमेटली 80 परसेंट का प्रॉफिट बुक करके निकल जाना। बाकी 20 परसेंट जो आपकी रेगुलर इन्वेस्टमेंट है वो रख सकते हैं, बाकी प्रॉफिट बुक कर लेना SRD में। बलरामपुर चीनी, यहाँ पे किसी व्यूअर्स ने पूछा था कि सर बलरामपुर चीनी में क्या करना चाहिए। देखो मैं बस बलरामपुर चीनी में वीकनेस आ चुकी है, शॉर्ट टर्म के लिए कूदना मत, स्टॉक में प्रॉफिट बुकिंग है। अगर आ, ऐसे फॉलिंग मार्केट में मुझसे पूछे सर क्या करना चाहिए शॉर्ट टर्म में, मैं एग्जिट करने की सलाह दूंगा। ठीक है, सपोर्ट कहाँ पे है? सपोर्ट है 438, अगर ब्रेक हुआ 438, 400 तक ये स्टॉक आ सकता है। ठीक है, शॉर्ट टर्म के लिए प्रॉफिट बुक, लॉन्ग टर्म है तो फिर मेरे भाई रिजल्ट तक का वेट कर सकते हैं अगर प्रॉफिट में है। ठीक है, तो ये स्टॉक जरूर फोकस करना। तो मैं बस मोस्ट ऑफ द क्वेरी आपकी शॉर्ट आउट कर दी, फिर कोई क्वेरी रह जाती है कमेंट जरूर कर सकते हैं। विप्रो का TV18 का मैं आंसर दे चुका हूं। ठीक है, और मैं बस अगर टेलीग्राम में नहीं है जाके जुड़ेगा, सर्च करना है my stock market funda Telegram के अंदर। मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।